नमस्कार, welcome to Lunar Astro. To watch this video in English, just click on the link given below and you can watch it in English. और हिंदी व्यूअर्स के लिए Lunar Astro में आपका स्वागत है। तो ये है class number six, retrograde planets, Mars retrograde. तो आज का जो टॉपिक है वो बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि इसमें हनुमान जी हैं, और हनुमान जी क्योंकि कहना जो इंसान ताकतवर होता है ना उसकी बात सब करते हैं। हनुमान जी के आसपास लोग इतने सारे जो उनके भक्त हैं वो इसलिए क्योंकि वो लगातार काम करके देते हैं। मतलब इस पृथ्वी पे आपने सही में हनुमान चालीसा करनी हो, आप करके देखिए, आपको आपकी आवाज बदलती है, एक्सप्रेशंस बदलते हैं, एंड सडनली आपको लगता है कि आपके काम होने वाले हैं। हनुमान जी के जैसे ताकतवर, बहुत ताकतवर है क्योंकि वो भगवान शिव के एक्टिव स्टेट है, शनि पैसिव स्टेट है। अभी सोचिए कोई भगवान शिव वक्र है, वक्र मतलब एक्सट्रीम एनर्जी है, बहुत डिफरेंट है, और उन्हीं के एक्टिव स्टेट में जो कि बहुत ताकतवर है मंगल, वो रेट्रोग्रेड हो जाए प्लैनेट, क्या इफेक्ट करेगा पूरे चार्ट में, पूरा चार्ट हिल जाता है। रीजन बीइंग is क्योंकि वो फिजिकल बॉडी का कारक है। शनि साध्य है कि वो एक्सट्रीम स्टेट में ले जा सकता है, वो कर्म का कारक है कि वो कर्म करना है, साध्य है। मंगल साधन है, इसके थ्रू करना है, ये बॉडी साधन है। तो इस साधन का इस्तेमाल आप ढंग से करेंगे तो साध्य तक पहुंच पाएंगे, कर्म कर पाएंगे। लेकिन कई लोगों की ममता साधन तक रह जाती है। मतलब आप देखिए कमेंट्स के, इसी कमेंट इनके नीचे कमेंट में देखिएगा, सर आपके बाल ऐसे हैं, आपने ये पहना था, डज not matter, क्योंकि ये सब की सब चीजें साधन है। मैं कैसा भी लग रहा हूं, तुम नॉलेज देखो, इतना डेढ़ साल से पढ़ने के बाद मंगल पढ़ा रहा हूं, उसके ऊपर फोकस रखो। मेरी शक्ल नहीं भी दिखेगी तो भी मंगल का टेक्निक काम करेगा। लेकिन मंगल रेट्रोग्रेड हो तो ऐसे लोगों का पूरा का पूरा फोकस किस पे है? साधन पे है, अपने शरीर पर है कि किस तरीके से मेरे को एप्पल के लैपटॉप पे काम करना है, मैटर नहीं करता, क्योंकि वो साधन पे फोकस कर रहे हो, साध्य पे नहीं। काम ईमेल भेजने से है, फोन एप्पल का हो, वन प्लस हो, नोकिया हो, डज not matter. साधन, जिनका मंगल वक्री है वो साधन में फोकस करके बैठे हैं, वो करके बैठे हैं कि मेरे को ये फिजिकल एंटिटी मिले तो मैं ये काम करूंगा, मंगल खराब हो तो पहले मेरे को ये कंडीशन करके दो, ये करूंगा। साधन में फोकस है, साध्य पे नहीं। और जिनका मंगल अच्छा होता है ना, वो कहते हैं कुछ भी नहीं मिलेगा, खाली हाथ भी रहेंगे तो भी काम कर देंगे, टाइपराइटर पे टाइप कर लेंगे बुक, फर्क नहीं पड़ता। तो फोकस साधन पे रखना है, तो जिंदगी भर ध्यान रखिएगा, फोकस साध्य पे रखना है, साधन पे नहीं।
कर्म पे फोकस रखिए। तो मंगल जब भी वक्री हो रहा है चार्ट में, उनका एक्सट्रीम क्वालिटी ये है कि वो अपनी बॉडी को या तो बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे, इग्नोर करते हैं जब मंगल खराब हो रहा है, या फिर सारा का सारा जो ध्यान है वो सिर्फ बॉडी पे है। जैसे कि एक एक्टर हैं, उनका शुक्र वक्री लगन का है, उनका एक्सट्रीम ऑब्सेशन है अपने खाने को लेके, मतलब आप उनके साथ लंच नहीं कर सकते। रीजन बीइंग है क्योंकि आप उनके साथ लंच करोगे तो लंच में वो जो चीज़ ऑर्डर करेंगे वो आप खाओगे नहीं, और जो आप ऑर्डर करोगे आप लगेगा कि ये तो क्राइम है इनके सामने छोले भटूरे खाना, क्योंकि ऑब्सेशन बन गया है। लगन में बैठा हुआ ग्रह शुक्र खाने का कारक है, सेकंड हाउस का लॉर्ड है, नेचुरली उनके चार्ट में भी सेकंड हाउस का लॉर्ड है, रेट्रोग्रेड होके बैठा है, इसकी वजह से एक्सट्रीम ऑब्सेशन में लेके गया। भगवान शिव और हनुमान जी, हनुमान जी क्या कर रहे हैं? हनुमान जी भी अपनी बॉडी को लगातार यूज कर रहे हैं। भगवान शिव के जो एक्टिव प्लांट है मंगल, वो लगातार किस चीज को इस्तेमाल कर रहे हैं? वो साथ, वो हनुमान जी पूछते ही नहीं, मतलब कोई भी, तीनों के तीन फ्रेंड्स हैं उनके, और तीनों से नहीं पूछ रहे हैं कि हमारे पास कौन सी सेना है, मतलब कोई साधन नहीं है भगवान राम के पास। लड़ना किससे है? बहुत बड़े आदमी से। गोल पता है, कैसे होगा नहीं पता, कर लेंगे। ये जो एटीट्यूड है ना, ये अच्छा मंगल है। और जिन लोगों को अपना सिर्फ ये रहता ना कि ये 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 मिल जाए उसके बाद मैं ये करूंगा, नहीं होगा तुमसे, क्योंकि तुमने ना पहले ही हार मान दी है। एक तरफ सुग्रीव है, एक तरफ बाली है। बाली ताकतवर है, डबल है, और दूसरी तरफ कौन है, उसके पास कुछ भी नहीं है। लेकिन जो सत्य के साथ खड़ा है, जो सच के साथ खड़ा है, वो अच्छा मंगल है। क्योंकि अच्छा, अब तीनों दोस्तों की कहानी देखिए कि मंगल किस तरीके से काम करता है। मंगल ना भूमि का कारक है। भूमि मतलब जिस जगह पे आप रहते हैं, बहुत मैटर करता है कि जिस भूमि पे आपका मकान बना हो, जिस भी अपार्टमेंट में आप रह रहे हो, जिसकी आसपास जितनी भी जगह हो वो अच्छी हो, शुभ चिन्ह हो, कटीले पेड़ ना हो आसपास, शमशान ना हो, नाला ना हो बहुत बड़ा, कोई डंपिंग ग्राउंड ना हो, कोशिश कीजिए कि ना हो। क्योंकि क्या है कि वो तीनों दोस्तों को आप सलाह देखिए कौन सी देते हैं। वो बाली को बोलते हैं कि सॉरी, वो सुग्रीव को बोलते हैं कि चलो इस पर्वत पे चढ़ के रहते हैं, इस पर्वत के ऊपर बाली नहीं आ सकता, भूमि बदलवा रहे हैं, ठीक है। दूसरे दोस्त को बोलते हैं जो कि विभीषण है, उनसे मिलते हैं तो उनको बोलते हैं कि यहाँ कहाँ सज्जन कर बासा, मतलब यहाँ सज्जन कैसे रह सकता है, तुम तो बहुत भले आदमी हो।
और ये लोग तो निशाचर हैं, आसपास का पड़ोस ठीक ठाक, मंगल तीसरे घर का कारक, तो तुम इन दुष्टों के बीच में क्या कर रहे हो? विभीषण का ब्रेन ड्रेन करते हैं कि जगह छोड़ दो तो सुखी रहोगे, भले ही राम का नाम ले रहे हो, इन लोगों के बीच में ठीक नहीं है। संगति ठीक रखिए, दोस्त यार ठीक रखिए, मंगल का कारक है। आपको जो लोग, लोग लगातार मोटिवेट करें उनके साथ रहिए, अच्छी बात करें, भले की बात करें, भले ही कड़वी लगे, उनके साथ रहिए। जो लोग नीति धर्म के विरुद्ध हों, आपको मॉरली ड्रेन कर रहे हो, जिनके साथ आपकी आत्मा नहीं मिलती हो, मत रहिए वहां पे। विभीषण को ये बोल रहे हैं, दोस्त यार छुड़वा रहे हैं। भगवान राम को क्या करवा रहे हैं, डायरेक्शन दे रहे हैं। भगवान राम के पास जाते हैं और बोलते हैं कि मैं आपको एक जगह दूसरी जगह लेके चलता हूं, दोस्तों को मिलवाते हैं, आप इसकी हेल्प करिए या आपकी हेल्प करेगा। मंगल के तीनों गुण हैं, तीनों दोस्तों की हेल्प करके कैसे कर रहे हैं, जगह बदलवा रहे हैं, रास्ता दिखा रहे हैं। मंगल का एरो देखिए, मंगल का जो साइन बनता है ना, वो एरो के साथ है। एरो के साथ का मतलब ये है कि डायरेक्शन दिखाता है। और तीनों दोस्तों को मंगल जब भी अच्छा होता है, ऐसा व्यक्ति का घर बहुत अच्छी जगह पे होता है। तो जो एक कहावत है ना कि मंदिर के आसपास घर मत बनाइए, मंदिर की परछाई भी घर पे ना पड़े, उसका बहुत मतलब मैंने खुद देखा है कि मेरे एक बहुत अच्छे फ्रेंड, उनका बहुत जल्दी डेथ हुआ, घर मंदिर के जस्ट बराबर में। क्योंकि मंदिर की जो एनर्जी है ना, मंदिर एक तरीके का यंत्र है, उस यंत्र की एनर्जी आप नहीं झेल पाएंगे। वहां पे लोग अपने आप को ट्रांसफॉर्म करने के लिए आते हैं, बदलने के लिए आते हैं। मंदिरों का जो उल्लेख है ना, वो इस तरीके से बताया गया है कुछ कुछ मंदिरों का, कि उसके अंदर जाके इंसान बदल रहे हैं, उसमें जाने की प्रक्रिया है, उसमें जाने का मुहूर्त है, स्पेस एंड टाइम का कॉन्सेप्ट है। लेकिन वहां पे आप रह नहीं सकते हमेशा के लिए। वहां पे रहोगे तो ये पृथ्वी जो मृत्यु लोक है, यहां से छोड़ के जाना पड़ेगा। और अच्छे मंगल की पहचान क्या है? तो तीनों दोस्तों को क्या चेंज करवाया, जगह चेंज चेंज करवा दी। जब कभी सर्वार्थ चिंतामणि ये बोलती है कि मंगल जब भी वक्री हो, ऐसा व्यक्ति इस दशा के अंदर जंगल में जाके रहेगा। अच्छा, इसके अंदर ना एक बहुत बड़ा सीक्रेट है कि मार्स ना एक तो वो एक्सट्रीमली वैसे ही एनर्जाइज है, उसके अंदर मंगल की, मंगल वैसे ही इतना हैवी प्लानट है कि उसको जिसको देख ले उसका कोप से दुनिया कांपती हो, <clears throat> और ऊपर से वो वक्री हो जाए, उसके अंदर एक्स्ट्रा ताकत दे जाए, तीन गुना वक्री, तीन गुना ताकत दे दो उसके अंदर। जैसे ही आप ये करोगे तो क्या होगा कि वो एनर्जी आपसे झेलेगी नहीं। आप देखिए, आप जब बहुत खुश होते हैं, जिसको कहते हैं ना मांगलिक कार्यक्रम, मांगलिक कार्यक्रम मतलब कोई कोई बहुत शुभ ओकेजन हो, तो लोग क्या करते हैं, गा नाचते हैं, गाते हैं।
क्यों नाचते गाते हैं? क्योंकि मंगल, आप उसमें बहुत खुश हैं, बहुत एक्टिव हैं, एक्सट्रीमली। उस दिन पिकनिक पे जाना है, शादी में जाना है, भाई की शादी है, बहन की शादी है, दोस्त की शादी है, एक्सट्रीमली एक्टिव है। मांगलिक कार्यक्रम, मंगल की एनर्जी आपके अंदर भाग रही है, खून दो गुना भागता है उस दिन। तो उस दिन आप सुबह उठ रहे हैं और क्या कर रहे हैं, आप डांस कर रहे हैं शादी के अंदर, शादियों का सीजन चल रहा है वैसे भी, आप डांस कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आपकी पांचों इंद्रियां वो खुशी व्यक्त नहीं कर पा रही, उस खुशी को पचाने के लिए आप नाचते हैं। भगवान शिव नाचते हैं कब? जब वो क्रोध में होते हैं, उस एनर्जी को हटाने के लिए तांडव करते हैं। मैंने हैप्पीनेस कोर्स में सिखाया कि जो नटराज की मुद्रा है वो मंगल छह की है, लेकिन ये जो जंगल में जाना है, ये जो डांस करना है, आपको दुख भी है ना, किसी की शादी बहुत खराब हो, तीन या छह में वक्री ग्रह हो, मंगल हो, कोई और ग्रह हो, उनको बोलिए डांस करना सीख लीजिए। एक आर्टिकल है मेरा डांस के ऊपर कि कौन सा डांस करना चाहिए रिदम में आने के लिए। असुर को सुर बनाने की प्रक्रिया है नृत्य करना, डांस करना। आप जब डांस करना सीख जाते हैं तो आप लाइफ के अंदर रिलेशनशिप के प्रॉब्लम से बाहर आ जाते हैं। तो जो लोग डांस नहीं करना जानते ना, उनको मैरिड लाइफ का प्रॉब्लम जरूर होता है, क्योंकि आपको ना रिदम में नहीं आना आता। तो जब कभी मंगल यहाँ पे वक्री हो तो उस एनर्जी को डिसिपेट कीजिए। इसके मतलब ये है कि डांस करना नहीं करना, अपनी हॉबी को, अपनी कोई ना कोई हॉबी रखिए जहां पे आके आप एनर्जी अपनी निकाल पाए। आप अगर अपनी एनर्जी नहीं निकाल पाएंगे किसी और हॉबी के अंदर, आप क्रिएटिव नहीं बन पाएंगे। डांस क्रिएटिव एनर्जी है, पेंटिंग क्रिएटिव एनर्जी है। ये जो क्रिएटिव एनर्जी है ना, ये जो अगर आपने बाहर जाके नहीं निकाली, या आपने कोई स्पोर्ट्स नहीं खेला, आपने कोई और अपनी एनर्जी को यूज नहीं किया, इस मंगल वक्री की एनर्जी को, इवेंचुअली आपको प्रॉब्लम होने लग जाएगा। ये प्रॉब्लम आपको कहाँ पे लगेगा? फ्रस्ट्रेशन की तरह निकलेगा किसी और के ऊपर। ये प्रॉब्लम, यही जो एनर्जी है ना, ये आपको जॉब के अंदर फ्रस्ट्रेशन देगा, लड़ाई झगड़ा देगा, क्योंकि अभी आप अंदर से दुखी ना, एनर्जी तो आपके अंदर पूरी है, मंगल वक्री की एनर्जी मिली है। इसको ध्यान से रखिएगा। इसके लिए आपको किसी के चाहने में मंगल वक्री हो, वहां के सिग्निफिकेशंस उठाइए और बोलिए कि देखो ये वाला हॉबी तुमको करना है, साइकिलिंग करना है, तुमको खाना बनाना सीखना है, मंगल वक्री दूसरा घर, डांस करना है तीसरे घर में, पेंटिंग करना है तीसरा घर, चौथा घर इंटीरियर डिजाइनर का काम करना है घर में, लकड़ी लेके आओ और बड़ाई का काम सीखो। नहीं सीखोगे तो तुमको दुखी होगे, दुखी रहोगे यहाँ पे। और देखिएगा जैसे जैसे अब वो लकड़ी बनाने से सामान बनाना सीखेगा, इवेंचुअली क्या होगा, उसकी एनर्जी टोन डाउन हो जाएगी। इस एनर्जी को यूज करना सीखिए।
क्योंकि जब भी आप मंग, आपको जो एक्स्ट्रा एनर्जी दिया गया है ना, ये बहुत बड़े काम के लिए दिया गया है। मंगल वक्री का एक, और अभी हम जब पास्ट लाइफ के चार्ट्स पे चलेंगे आगे आगे डिविजनल चार्ट्स में, जो लोग अपने शरीर का सैक्रिफाइस करके आते हैं, जिन्होंने अपने कोई ना किसी शरीर, अपने शरीर को जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल कर लिया होता है, उन्हीं को मंगल वक्री मिलता है। और इसको अपना चार्ट में और डिविजनल चार्ट्स में और लाइफ पैटर्न्स में एक्सट्रीम बहुत क्लियर तरीके से देख सकते हैं कि क्यों किसी को मंगल वक्री मिला। तो जब कभी आपने पास्ट लाइफ के अंदर अपने शरीर का ध्यान नहीं दिया होगा, तपस्या कर ली होगी जरूरत से ज्यादा, तो इस बार मंगल वक्री मिलेगा कि इस बार ध्यान रखना ढंग से, नहीं तो यहां पर दिक्कत करेगा। जब कभी कोई वक्री ग्रह मंगल के घरों में बैठ जाए, जैसे राहु केतु, ऐसा व्यक्ति जब तक अपने ही घर में रहेगा, अपनी भूमि नहीं चेंज करेगा, ध्यान रखिएगा भूमि चेंज नहीं करेगा, तब तक परेशान रहता है। स्पेशली जब शुक्र बैठ जाए मंगल के घरों में वक्री होके, तो ऐसा व्यक्ति अपने वाइफ के घर में जाके रहता है, क्योंकि शुक्र अपने साथ लेके आता है, कहता है मेरे भूमि में जाके चलो, मेरे ही घर में रहो तो सुकून दूंगा, नहीं तो नहीं दूंगा। बुध बैठ जाए, बुध वक्री होके बैठ जाए, या बुध बैठ जाए मंगल के घरों में और मंगल वक्री हो जाए, तब भी आपके बिजनेस के अंदर आपको कर्जे से रिलेटेड परेशानियां आती रहेंगी जब तक आप अपने घर, अपनी जगह चेंज नहीं करोगे प्रोफेशन की। जब तक किसी तंग गली के अंदर नहीं जाओगे तब तक परेशानी करेगा। मेन रोड पे अगर आपने बिजनेस खोल लिया मंगल एरीज के अंदर, आपको दिक्कत करेगा। तो ये जो कॉम्बिनेशंस है ना, ये हमने आगे डिविजनल चार्ट्स में समझने हैं। मार्स रेट्रोग्रेड है स्काई में, तो या तो आपने कोई ना कोई नया रेजोल्यूशन लिया होगा अपनी बॉडी को लेके, सुबह उठना चालू किया होगा, जिम जाना चालू किया होगा, वॉक करना चालू किया होगा, कुछ ना कुछ एक नया जो बॉडी केयर, वो बॉडी केयर प्लान है वो चालू किया होगा, बार बार बदला होगा, लेडीज ने ब्यूटी पार्लर बदले होंगे, कपड़े वाले कोई बदला होगा, शॉपिंग का स्टाइल बदला होगा। क्यों? क्योंकि मार्स रेट्रोग्रेड हुआ है टॉरस में जाके। इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड आप देखिए जितने भी स्टॉक्स फैशन ब्रांड्स के हैं वो सारे लगातार ऊपर जा रहे हैं, क्योंकि मार्स अपनी सारी की सारी एनर्जी टॉरस के अंदर दे रहा है, रेट्रोग्रेड हो गया है। वक्री का मतलब ये है कि वो एनर्जी उनसे नहीं झेल रही। आप देखिए ना, भगवान शिव जब एक्टिव स्टेट में है, तांडव कर रहे हैं, तो तांडव में क्या कर रहे हैं, उस एनर्जी को डिसिपेट करने के लिए वो डांस करते हैं। आपको लगता है आपको प्रॉब्लम है मार्स का, आप सुंदरकांड का पाठ कीजिए, क्योंकि सुंदरकांड एक ऐसा एक ऐसा अध्याय है रामायण के अंदर जिसके अंदर ना आपको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। क्योंकि हनुमान जी जब जा रहे हैं तो क्या करें, सबसे पहली जो परीक्षा लेते हैं वो देवता लेते हैं। पवन सुत देवन देखा जानो कहू बल बुद्धि विशेषा। तो देवता देख रहे हैं कि इस बंदे में वो बात है कि इतना बड़ा क्राइसिस ये सॉल्व कर लेगा। तो आपको लाइफ में जब भी बड़े चैलेंजेस आने चालू होंगे उससे पहले छोटे चैलेंजेस पे आपको टेस्ट किया जाएगा। ज्यादातर लोग छोटे चैलेंजेस में फेल हो जाते हैं, वो इनिशियली इनिशियली ही घबरा जाते हैं। तो उस एक के बाद एक ना टेस्ट ले जाते हैं। और देखिए कि वो समुद्र है ना, उस समुद्र को पार करते वक्त कितने सारे ट्रबल्स उन्होंने पार किए। उसके बाद ही जाके ना वो उनको उतना सारी जो प्रसिद्धि है, पूरा सुंदर कांड उनके नाम पे लिखा गया। फिर सुरसा मिलती है, लंकिनी मिलती है, एक ऐसी राक्षसी मिलती है जो परछाई पकड़ रही है। परछाई क्या है? राहु है, सडन अटैक कर रहे हैं। इन सबको पार करने के बाद वो जाके, उसके बावजूद भी, इतने सारे ट्रबल्स के बावजूद भी इतनी हिम्मत रखते हैं कि लंका में जाके फल खा के नेगोशिएशन कर रहे हैं। और नेगोशिएट कर रहे हैं रावण के साथ किस बात के लिए? ताकत होते हुए नेगोशिएट करना ये बहुत बड़ी बात है। तो रावण के साथ नेगोशिएट कर रहे हैं कि देखो इसके बाद ना तुमको अभी भी छोड़ देंगे, ये काम करवा दो। मार्स की पहचान ये है कि वो ताकत को ना फालतू में इस्तेमाल नहीं कर रहे। तो रेट्रोग्रेड जब भी होगा चार्ट में, ऐसा व्यक्ति किसी भी पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे एक्सेसिव मेजर्स लेता है किसी भी चीज, किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्यूशन करने में। बैलेंस अप्रोच नहीं है। हनुमान जी का बैलेंस अप्रोच देखिए कि वो एनिमी टेरिटरी में है, रावण के सामने खड़े हैं, उसके बाद भी डिस्प्यूट रेजोल्यूशन की बात करते हैं, शांति की बात करते हैं। ताकत होते हुए ये जानते हुए कि लड़ लड़ सकते हैं, लेकिन उसको एज ए लास्ट ऑप्शन रखा हुआ है। लड़ने के लिए ये हम जानवर लड़ते हैं, गाली गलौज करते हैं, क्योंकि जानवरों को ताकत आती है, उनके बुद्धि कम होती है। लेकिन अच्छे मंगल की पहचान ये है कि वो सब कुछ हो, सारी ताकत होते हुए भी रेजोल्यूशन की बात करते हैं। वो ये बोलते हैं कि किस तरीके से किसी भी डिस्प्यूट को सॉल्व किया जा सकता है। ये अच्छे लोगों की पहचान है। इसी इसी को भद्र लोग कहा गया, मरकरी। जब कभी वो इमोशंस इमोशनली बात करते हैं माँ सीता से, तो क्या कर रहे हैं कि इमोशनल साइड में इमोशन समझ में नहीं आता मार्स को, तो एक्सेसिव इमोशन जाते हैं, पूरे शरीर पे सिंदूर मल लेते हैं। सिंदूर चढ़ाना रेमेडी है मंगल के लिए। क्यों? क्योंकि वो इमोशनली आप उनको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो जब कभी मार्स कैंसर में हो, इमोशनल साइंस में हो, लड़ाई झगड़ा चल रहा हो किसी प्यार, किसी किसी व्यक्ति के साथ जिसके साथ आपकी बहुत सारी अच्छी मित्रता हो, सिंदूर चढ़ाने से ठीक होती है, क्योंकि वो इमोशनली इमोशनल बैटल है जो कि ठीक करनी है।
जब कभी लंका में आग लगानी तो स्कॉर्पियो की बैटल है, क्योंकि वहां पर it's a do and die situation. Scorpio तो या तो आर या पार, या तो मंगल है या केतु, या तो लड़ना है, जिंदा बचना है या जाना है। तो जब भी स्कॉर्पियो का रेमेडी होता है तो हमेशा एक्सट्रीम बैकफायर्स आते हैं, क्योंकि वो एनर्जी आप सोच रहे हो कि पूंछ में आग, आपकी भी तो पूंछ जलेगी ना, उसके बाद ही तो लंका में आग लगेगी। जब कभी स्कॉर्पियो का कोई भी रेमेडी होगा, जैसे कि सन अभी स्कॉर्पियो में है, आपने रेमेडी करना है, संतरों को लेकर रेमेडी कर सकते हैं, संतर वो फ्रूट्स का रेमेडी बताया है, और भी बहुत सारे रेमेडीज बताए हैं स्कॉर्पियो के। एट थाउजेंड Remedies आप टाइप करेंगे Lunar Astro में आ जाएगा, eighth lord and eight thousand remedies के नाम से दो वीडियोस हैं। लेकिन स्कॉर्पियो का रेमेडी के अंदर तैयार रहिएगा कि एक्सट्रीम ट्रांसफॉर्मेशन जब भी करने के लिए जाएंगे, कोई प्लैनेट सिक्स एट में बैठे एक दूसरे से, वीनस जुपिटर, तो उस पर्टिकुलर केस में जब भी रेमेडी करोगे एक्सट्रीम बर्नआउट होगा। जैसे कि चार दिन पहले अष्टमी बुधवार बहुत अच्छा दिन था रेमेडी के लिए, उस दिन रेमेडी करते ही बैकफायर होगा, लेकिन बैकफायर होने के बाद आपको पता है लंका भी जलेगी। एक चार्ट में बोलता हूँ, Mercury questions dot lunar astro dot com करके एक वेबसाइट है आपके पर्सनल क्वेश्चंस पूछने के लिए। तो वहां पे किसी का चार्ट था, वहां पे मैंने ये रेमेडी दिया, वहां पे किसी का चार्ट था, उनको बोला कि मेरी ना वाइफ और मदर की नहीं बनती, तो वाइफ है वीनस, मदर है मून, दोनों के दोनों मर्करियन साइन में है, मून जेमिनाई में है, वीनस वर्गो में है, और लेकिन लिब्रा में राहु बैठा है। ये कॉम्बिनेशन है चार्ट का। ये आठवें घर में है शुक्र। अब शुक्र अगर आठवें घर में है, प्रॉब्लम क्या है कि दोनों के दोनों का एनर्जी तो मैच कर रहे हैं, लेकिन राहु की वजह से कोई एक थर्ड एलिमेंट जरूर दोनों को भड़का रहा है, जिसकी वजह से दोनों के दोनों की बनती नहीं। तो हमें तो राहु को शांत करना है। तो राहु को शांत करने के लिए बहुत सिंपल सा रेमेडी ये था कि कमल ककड़ी का अचार आप अपने हाथ से बाहर दे दीजिए किसी सफाई कर्मचारी को, ये जो प्रॉब्लम चला ना मदर और वाइफ के बीच का, ये सॉर्ट आउट हो जाएगा। बहुत बहुत ज्यादा स्पेसिफिक रेमेडी है चार्ट का। लेकिन ये करने के बाद एक्सट्रीमली कुछ दिनों तक मेजर ट्रांसफॉर्मेशंस होंगे घर में, तभी जाके ना वो शांति आएगी। तो जब कभी स्कॉर्पियो की बात करेंगे तब हमेशा ध्यान रखिएगा बैकफायर होगा, इनिशियली बैकफायर होगा। हनुमान जी ना तीन राजाओं के साथ डील कर रहे हैं। पहले राजा है सुग्रीव। सुग्रीव को बोल रहे हैं कि देखो तुमको भी राज्य का प्रॉब्लम है, उनके राज्य की लड़ाई है, भगवान राम को राज्य ऑलरेडी जा चुका है। और तीसरा है विभीषण, जिनको राज्य मिल नहीं रहा है, जिनको राज्य में इज्जत नहीं मिल रही, पनिशमेंट पोस्टिंग है, उनकी वहां पे कोई इज्जत नहीं है। लेकिन तीनों के लिए ना वो हेल्प कर रहे हैं, तीनों को क्वेश्चंस नहीं पूछ रहे, तीनों के साथ। और ये अच्छे मार्क्स की पहचान है, नो क्वेश्चंस आस्क्ड।
तीनों के मदद करते वक्त वो अपना फायदा नहीं ढूंढ रहे, अपना कमीशन नहीं ढूंढ रहे हैं बीच के अंदर। मार्स अच्छे की पहचान ये है कि वो सेल्फलेसली काम करता है, वो काम करता है धर्म की स्थापना के लिए। मार्स जब तक सन के कंट्रोल में है, सूर्य के कंट्रोल में, Lal Kitab इसको मंगल बद और मंगल नेक का उपाधि देती है। सन के कंट्रोल में मार्स हमेशा अच्छा काम करता है, सन का कोई भी प्रभाव मार्स के ऊपर हो। लेकिन जहां पर मार्स का कंट्रोल सन के ऊपर से छूट जाए, वहां पे मार्स प्रॉब्लम करना चालू कर देता है। यहां पर अगर मार्स आपके चार्ट में कभी भी मार्स रेट्रोग्रेड है और वो ऐसे साइंस में है <clears throat> जो कि प्रॉब्लमेटिक साइंस है मार्स के लिए, जैसे कि थ्री एंड सिक्स जो हमने बात की डांस के लिए, क्योंकि उसमें तो तांडव होना निश्चित है। आपको डांस करना सीखना है, आपको उस एंगर को कोप करना सीखना है अपनी हॉबीज के थ्रू। आप अगर अपनी हॉबीज को जब जब छोड़ दोगे, जैसे कि एक लेडी है, उन्होंने कई लाख किलोमीटर ट्रैवल किए हैं, तो बोलते हैं जब भी मैं ट्रैवल करना बंद कर देती हूँ बाइक पे, मेरे को मैं बीमार पड़ना चालू हो जाती हूँ। मार्स रेट्रो है, हॉबी का प्रॉब्लम है। तो जब कभी मार्स रेट्रो होगा, अपनी पर्सनल हॉबीज, मार्स ना स्वतंत्रता का कारक है, स्वतः अपनी पर्सनालिटी, आप क्या कंट्रीब्यूट करते हैं, और कंट्रीब्यूट करते हुए भी आप कितने शांति से अपने ग्रुप में बैठते हैं, अपनी इंपॉर्टेंस गिनवाते हैं। मतलब पूरी सेना में हनुमान जी की पहचान अलग है। क्यों? क्योंकि उनका अपना इंपॉर्टेंस है, लेकिन वो कोई भी पद ग्रहण नहीं करते। यही मार्स की सबसे अच्छी पहचान है। मार्स रेट्रोग्रेड होगा तो पहले पहले ये सोचता है कि मेरा इसमें क्या मिलेगा। तो प्रॉब्लम क्या है मार्स के साथ, मेरा इसमें क्या मिलेगा, कि इससे पहले कि ये प्रॉब्लम, इससे पहले कि कुछ आप करके दिखाओ, आप उसके लिए डिजर्विंग बन जाओ। जब आप कोई काम करना चालू करते हैं ना, कोई भी बिजनेस, कोई भी सर्विस देना चालू करते हैं, आप जब लगातार दिखाते हैं कि आपने लगातार अच्छा किया है, तो ऑटोमेटिकली बिजनेस आना चालू हो जाता है। ऑटोमेटिकली आपको जॉब के ऑफर्स, जॉब के अंदर प्रमोशंस होने चालू हो जाते हैं। यही मार्स अच्छी की निशानी है। मार्स रेट्रोग्रेड होगा तो इंसान कई बार पहले सोचने लग जाता है कि मेरा ना इसके अंदर क्या है, क्या इफेक्ट, क्या इसके अंदर हिस्सा आने वाला है। या फिर मार्स रेट्रोग्रेड होते ही वो इतना काम करता है <clears throat> सबसे अलग दिखने के लिए, लेकिन भूल जाता है कि ऑब्जेक्टिव क्या है। मतलब ताकत तो लगानी है, लेकिन उसका मतलब इतनी तेज भागना है कि चोर से आगे निकल जाना है, तो उसका फायदा नहीं मार्स रेट्रोग्रेड में। तो मार्स रेट्रोग्रेड का ये चैप्टर, हनुमान जी की पूजा कीजिए। तो मार्स रेट्रोग्रेड का ये चैप्टर आई होप कि आपको समझ में आया होगा, बहुत क्लैरिटी मिली होगी मार्स को लेके। And I will see you guys next time. Thank you, bye bye.